So yes, welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. Bureau of Indian Standards BIS Government of India company की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है फॉर 2023, जहां पर फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं। यस, ऑल इंडिया एलिजिबल है। फुल टाइम परमानेंट जॉब रहेगी, कोई कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब नहीं है, जो अच्छी चीज़ है। सीटीसी प्रोवाइड कर रहे हैं twelve lakh sixty thousand rupees per month, ये पीडीएफ के अंदर मेंशन किया गया है, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर जो पोजीशन है वो है साइंटिस्ट बी की। पर देखो यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले बता देता हूँ ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। सबसे पहले सबसे important, B B tech in specific branches he apply कर सकते हैं, जैसे सिविल, इलेक्ट्रिकल, टेक्सटाइल। दूसरा, गेट स्कोर नेसेसरी है। अब वो तीन साल का कोई भी चल जाएगा, जैसे 2021 या 2022 या 2023। अब अगर आप फिट होते हो ये क्राइटेरियाज में तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो यहाँ पर वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो, ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुंच सके जो इंटरेस्टेड है और एलिजिबल भी है। वैसे एक छोटा सा अनाउंसमेंट है, अगर अभी तक आप Job Updates कम्युनिटी में नहीं जुड़े हो then do download Shrenik Jain Study Simplified app, जो आपको कमेंट सेक्शन में मिल रहा होगा, क्लिक करके डाउनलोड कर लेना एंड विजिट दिस कम्युनिटी, ताकि आप अपने जैसे ही सीरियस जॉब सीकर्स एंड जो एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उन स्टूडेंट्स के साथ एक कम्युनिटी बना सको और वहाँ पर हेल्दी डिस्कशंस कर सको रिगार्डिंग प्रिपरेशन, कहाँ से कर रहे हो, कौन से टीचर्स बढ़िया है, कौन सा कोर्स बढ़िया है, मटीरियल शेयर करना हो, इंटरव्यू क्वेश्चन शेयर करना हो, सब कुछ आप वहाँ पर कर सकते हो। ऑलरेडी 1400 प्लस स्टूडेंट्स उसमें पार्टिसिपेटेड है, then do visit and participate in the community. चलिए अब डाइव इन करते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर। BIS की ऑफिशियल वेबसाइट है और जो पहली रिक्रूटमेंट है वो आपके लिए है। व्यू पर क्लिक करोगे तो ये पेज ओपन हो जाएगा। चार चीज़ें हैं, इंग्लिश में हम पीडीएफ पहले देखेंगे और अगर आपके एफएक्यूज़ कुछ है तो इस वाले फोल्डर में आप यहाँ पर एफएक्यूज़ क्लियर कर सकते हो, ठीक है। ऑनलाइन एप्लीकेशन भी दे रखा है, तो अगर आप फिट होते हो, अप्लाई करना चाहते हो, ज़रूर से अप्लाई करना। अब यहाँ पर आप देख सकते हो जो BIS है वो है Bureau of Indian Standards, Government of India के अंडर आती है। साइंटिस्ट बी की आपकी पोजीशन है, जहाँ पर लेवल 10 का पे स्केल है और यहाँ पर जो सीटीसी बन रही है that is one lakh five thousand thirty three rupees per month, ठीक है जी। कितनी क्या वैकेंसी है? बहुत कम वैकेंसी है, जो है 9 वैकेंसी। और यहाँ पर एग्रीकल्चर साइंस ये आपके लिए नहीं है, ठीक है, यानी इंजीनियर्स के लिए। और फिर यहाँ पर आप देख सकते हो सिविल, इलेक्ट्रिकल, टेक्सटाइल वालों के लिए वैकेंसी है और कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर दिया गया है, ठीक है जी। अब यहाँ पर डिग्री के अंदर बात करें तो एग्रीकल्चर साइंस का मैं पहले बता देता हूँ। बैचलर्स डिग्री इन एग्रीकल्चर तो चाहिए, मतलब बैचलर्स डिग्री इन एग्रीकल्चर सिर्फ इतना नहीं चाहिए, इसके साथ साथ मास्टर्स डिग्री भी चाहिए। और अगर ये दोनों है और वो भी इसके अंदर है ना मास्टर्स डिग्री, तब आप अप्लाई कर सकते हो। उसके साथ साथ I C A R, A I C E, J R F या S R F P H D, ये एग्जामिनेशन 2023 का स्कोर कार्ड भी चाहिए। तो अगर इतना सब कुछ है तब आप अप्लाई कर सकते हो, नहीं तो नहीं अप्लाई कर सकते। वैसे सिविल, इलेक्ट्रिकल, टेक्सटाइल के लिए सिंपल है, यहाँ पर आप देख सकते हो पेपर कोड ये रहा।
और डिग्री उसमें रिस्पेक्टिव में होना चाहिए 60% मार्क्स, अगर आप एस सी एस टी हो तो 55% मार्क्स, 50% मार्क्स भी चल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर जो गेट स्कोर है वो कोई भी 3 साल का पहले का चल जाएगा, 2021 भी चल जाएगा, 2 भी चल जाएगा, 2023 भी चल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो अपर एज लिमिट है अच्छी खासी रखी गई है, 30 years as on 3/11/2023। वैसे रिलैक्सेशन मिल जाता है फॉर द स्पेशल कैटेगरीज, क्योंकि ये सरकारी कंपनी है तो यहाँ पर रिजर्वेशंस होंगे ही, ठीक है। फिर यहाँ पर आप देख सकते हो <clears throat> गेट के स्कोर के माध्यम से जिसको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा उनको पर्सनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। बस इतना ही है, इतना ही सिलेक्शन प्रोसेस है, ठीक है। और इसके अलावा अगर बात करें हाउ टू अप्लाई, तो हाउ टू अप्लाई के लिए जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो 14/10 से स्टार्ट हो गया था। मैं वीडियो बना रहा हूँ एटीन अक्टूबर को, तो आज आप अप्लाई कर सकते हो। कब तक अप्लाई कर पाएंगे? 3 नवंबर तक आप अप्लाई कर पाओगे। सबसे बढ़िया बात क्या मालूम है, BIS की कभी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं लेते, बहुत बढ़िया चीज़ है, ठीक है। तो अगर कम वैकेंसी भी है तो अप्लाई करो, ज़्यादा है तो भी अप्लाई करो, क्योंकि वैसे भी पैसे नहीं लगने वाले, ठीक है। और यहाँ पर आप प्रोबेशन पीरियड 2 इयर्स का देख सकते हो। पोस्टिंग जो है एनीवेयर इन इंडिया होगा, इस चीज़ का ध्यान रखना है। और बस इतना ही है, बाकी रिजर्वेशंस के बारे में ऊपर बताया गया है। और जब इक्विवेलेंट डिग्री की बात आई तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इलेक्ट्रिकल वाले बच्चे कहेंगे सर इक्विवेलेंट के लिए क्या है। So in case of dual specialization electrical must be appearing as major specialization in degree of essential, ठीक है। The degree of essential qualification must be in electrical engineering, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ मेंशन की गई है, तो ध्यान से देखना। एफ ए क्यूज़ वाले पीडीएफ के अंदर भी और डिटेलिंग दी गई है, तो उसको भी रेफर कर लेना if you have any doubts. और मुझे लगता है आपको सारी बातें समझ में आ चुकी है। So that's it for today, meet in the next video. Up till then take care, bye bye for now, see ya, bye.